सभी भाइयों को नमस्कार, सभी का स्वागत करते हैं जी आपके अपने चैनल yadav dairy farm पे। मैं आपका अपना मंजीत यादव आज फिर से किसान साथियों का हार्दिक स्वागत करते हैं जी एक नई वीडियो के साथ। प्रयास पशुपालक किसान साथियों को जब भी अपनी वीडियोज के जरिए पशुधन दिखाएं, अच्छी क्वालिटी का, अच्छे दूध का जो है पशुधन लेके आएँ। लेकिन एक ऐसा समय जिस टाइम में मैं कहूँगा पशुधन मिलना ही एक बहुत मुश्किल का काम है। इस टाइम में भैंसें जो है मोस्टली बच्चा कम देती हैं और पशुपालकों की डिमांड जो है वो बढ़ जाती है। लेकिन फिर भी हमारा प्रयास ये रहता है कि अच्छा पशुधन आप भाइयों को दिखाएं जब भी वीडियोज में लेके आएँ। आज की वीडियो उसी प्रयास में राकेश भाई के यहाँ से है, गांव sudrana, district Rewari, Haryana से वीडियो लेके आ रहे हैं। और पशुपालन की इस फील्ड में मैं कहूँगा एक से एक बेहतरीन जो पशुधन दिखाया है भाई ने, काफ़ी कम समय के अंदर अपनी जो पहचान बनाई है मुर्रा की, जो अच्छी ब्रीडिंग लायक भैंसें निकाल के, दूध वाली भैंसें निकाल के, ब्यूटी वाले पशु निकाल के। तो आज सामने बहुत बड़े आर्डर की बिल्कुल छोटे सींग की जोटी है जी, इसके बारे में जानकारी लेंगे वीडियो में। लास्ट तक पशुपालक भाई जो है जुड़े रहें और जो है कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में इस पशुधन के बारे में दी जाएगी। सामने आप देख पा रहे हैं राकेश भाई को और जो है अभी इस जोटी के बारे में पूछते हैं। नमस्कार जी राकेश भाई।
नमस्कार जी भाई साहब।
तो आज काफ़ी समय के बाद वीडियो आ रही है।
भैंस बिक जाती मंदिर, भैंसे ना मिली भाई अब।
अच्छा, समय ऐसा है भाई, बात कम हो गया इसमें वैसे जो
भाई ये वीडियो तो खाली ये है कि लोगों को ये पता रहे कि भाई भैंस है।
अच्छा अच्छा, तो क्या कुछ डिटेल है इस पशुधन की, एक बार बताएं।
भाई ये दूसरे ब्यात की झोटी है और आज ये पंद्रह से सोलह दिन की ब्याई हुई है और आज इसमें अठारह किलो दूध पक्का तैयार है।
जी। जी जी। 18 किलो दूध अभी तैयार है।
हाँ जी, पंद्रह से सोलह दिन।
कितने दिन की ब्याई बता रहे हो? बच्चा क्या है साथ में?
नीचे कटड़ा है
नीचे कटड़ा, 15-16 दिन की ब्याई हुई, दूसरे ब्यात की जोटी, 18 किलो दूध तैयार। एक बार इसको खोलो जी। बिल्कुल छोटे सींग की और अडर की जो बात करें, जितना इस अडर क्वालिटी पे बोला जाए उतना ही कम है। इतनी सफाई के पशु, और वो भी इस समय में, जिस समय में पशुपालकों को जो है बच्चा, ताज़ा बच्चे ही देखने का मुश्किल काम हो गया है, क्योंकि भैंसें जो है कम बच्चा देती जा रही हैं और पशुपालकों की डिमांड जो है वो लगभग बढ़ जाती है इस समय में। और जितना ब्यात कम होगा उतनी ही मैं कहूँगा, ले मोड़ लो, ये देखो, उतनी ही भैंसें जो है महंगी होती चली जाती हैं। सींग बिल्कुल छोटा, बिल्कुल टॉप क्वालिटी का। और इधर से आप देखिए जी, आर्डर की जो क्वालिटी है, थनों में स्पेस, पीछे से, साइड से, हर एंगल से। टेल स्टार्टिंग से ही छोटी है, ये नहीं कि भाई कई बारी पशुपालक काट देते हैं, वो नहीं, स्टार्टिंग से ही छोटी इसकी जो टेल रही है। और ये देखिए जी, क्योंकि वाइट बाल अभी भी इस, इस टेल के अंदर हैं, तो कई बारी जो है पशुपालक काट देते हैं।
धोला बाल से भाई टैल में ये ये गुल्ली पूरी गुल्ली,
ये देखो जी, बिल्कुल गोल वो है, कटने का कोई सिस्टम नहीं कि भाई कई बारी काट देते हैं जी।
ये बचपन से छोटी है इसकी।
छोड़ दो।
तो 18 किलो दूध तैयार है और इस साइड से भी एक बार आपको दिखा देते हैं, कोई आर्डर में अनबैलेंस नहीं, थनों की स्पेसिंग है वो बहुत ही अच्छी, चारों बिल्कुल साफ सुथरे खुट्टे की तरह। और मैन दूध वाली भैंस के ब्रीड कैरेक्टर जब देखते हैं तो थन ही देखे जाते हैं कि थन जितना मजबूत थन होगा उतने ही दूध वाली भैंस जो है आप पशुपालकों को देखने को मिलेगी। बाकी 18 किलो दूध भी कच्ची ब्याई हुई है, इसमें बहुत मैं मानता हूँ। इधर इसका जो मेल काफ है वो आप देख पा रहे हैं सामने खड़ा है, क्योंकि कई बारी बच्चे नहीं दिखाते और बच्चे जो है वो दो दो महीने के तीन तीन महीने के होते हैं और फिर बाद में जब पशुपालक देखने आता है तो नाराजगी जाहिर करता है।
होली चुवाई बिल्कुल सॉफ्ट।
जी, तो अगाड़ी कितनी निकाल रही है?
हाँ जी। और अगाड़ी होगी ढाई से तीन किलो की और चरने पीने की बड़ी अच्छी है।
जी, चरने की तो दिख रही है, जब से वीडियो बना रहे हैं खोर से बाहरी मुंह नहीं निकाल रही। तो क्या अपेक्षा है, कितना दूध बढ़ाएगी अभी?
भाई दो किलो दूध तो और भी बढ़ा दे, आराम से काटे का निकाल देगी।
20 किलो दूध की भैंस। जी,
और डेढ़ किलो घी भी है इसके साथ।
डेढ़ किलो घी टिंडी है अभी तैयारी का।
हाँ तैयारी का है,
ये देखो जी, 20 किलो दूध की, 2 किलो दूध की अपेक्षा इससे कर रहे हैं और दो किलो, डेढ़ किलो सॉरी टिंडी की अभी तैयार है।
शराफत बहुत है इसके अंदर।
साथ में मेल काफ दूसरे ब्यांत की जोटी, नीचे की बहुत ही ज़्यादा साफ सुथरी है जी। मैं बार बार कहूँ, जितना इसकी नीचे की अडर क्वालिटी पे बोला जाए, नॉर्मल सा आप देख भी पा रहे होंगे झटका है, लेकिन ये दूध वाली भैंस में मिलता है। लगभग जो अब तक मेरे पास भी आई हैं दूध वाली भैंसों में ये चीज़ें ज़रूर थोड़ी बहुत मिलती हैं, क्योंकि सौ नहीं, वैसे भी अगर दूध की भैंस में हम सौ की सौ करेक्टर निकाले ना तो मेरे हिसाब से खरीदी नहीं जाती।
ये कोई बड़ी बात समस्या तो है
लोग आज दस दस लाख की, बीस बीस लाख की भैंसें बता रहे हैं, वो कंप्लीट जब ब्रीड करेक्टर करती है तो वहीं पे दूध के साथ अगर ये चीज़ें हो जाए तो पेमेंट उनकी पशुपालक जो है नहीं दे पाते। तो राकेश भाई, इसका रेट वगैरह क्या रहेगा?
भाई, मौके पे बता देंगे जो लेना चाहेगा उसको।
18 किलो दूध में कितना दाना ले रही है, क्या क्या दाने में दे रहे हो?
भाई गेहूं बाजरे का दलिया है, चने का छिलका है, बिनौले की खड़ है और मेथी है सौ से डेढ़ सौ ग्राम एक टाइम की, और आधा किलो गुड़ है शाम को।
जी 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 जी, शाम शाम को।
शाम शाम
तो इतने अच्छे पशु इस टाइम में तो लोग बोलते हैं वैसे मिलती नहीं, फिर कहाँ से सिलेक्ट कर?
भाई थोड़े से हर चीज़ मिल जाती है।
अच्छा, मतलब हम्म जी जी, अच्छा,
हाँ और कीमत अगर सही दोगे ना आप तो सारी चीज़ें उपलब्ध मिल जाती है। हाँ कीमत लगाने वाला ठीक हो पशु का, पशु मिल जाते हैं, ऐसी बात नहीं है।
हाँ हाँ, हम्म
अगर आप लाख वाली भैंस का पचास हजार रुपये मोल लगाओगे तो पशु नहीं मिलेगा।
जी जी।
लाख वाली का अगर नब्बे अठानवे पिचानवे हजार रुपये दोगे
वो एक पता है, एक ग्राहक आया था और बैठ के ना वो ये कहने लग गया राकेश भाई कि भला एक भैंस देखने गया था, वो अच्छा आदमी नहीं था अगला, तो मैं भैंस के 2 लाख रुपए मांगे, भला मैंने उस भैंस के रुपए लगाए थे 90,000।
हम्म। कारण भाई
मैं कहा शुक्र है अच्छा आदमी नहीं था। हाँ हाँ, बांध देगा कोई न्यू भाई हाथ में किसी के पशु की पेमेंट कच्चे पैसे लगाना, उससे अच्छा तो ये कह दो भाई हमारे समझ में नहीं आई।
ना पर भीतर बांध देखो भाई। हाँ भाई मार समझ में मार तो मतलब हार से सोचो।
तो एक बार अपना मोबाइल नंबर बता दो।
छियानवे इकहत्तर, छियासी, तिरपन चौरानवे।
छियानवे इकहत्तर छियासी तिरपन चौरानवे। बीस बीस किलो की पुकार सुनी होगी जी, अठारह आज तैयार है।
और मेरे पास ये जोटी है, इसके अलावा एक और जोटी वो वो भी दिखा देंगे।
हाँ जी,
ठीक है, दो जोटी तैयार, बीस बीस किलो की।
तो बीस बीस किलो की पुकार सुनी होगी जी बहुत भाइयों के मुंह से।
और मेरा एक मेन उद्देश्य यही है, मेरी कोशिश जहाँ तक है, मैं अपना दूध तैयार करके बेचने में ज़्यादा सक्षम हूँ।
बिल्कुल दूध निकाल के देना औखा काम है।
और कहना तो आसान है कि बीस दे देगी, खीस में भरी तो सबकी बीस दी ही।
बीस बीस किलो दूध आज की डेट में अठारह तैयार है और बीस जी नॉर्मली निकाल देगी। भैंस में जगह भी बहुत दिख रही है। तो जितने भी भाई इस वीडियो में जुड़े हैं जी, जो भी किसान साथी खरीदना चाहता है, मोबाइल नंबर चल रहा है। बहुत भाई एक ही कमेंट करते हैं रेट रेट, दो तीन वीडियो में मैंने रेट बता भी दिया, फिर भी वो भाई ये लिख देते हैं कि रेट बताओ। तो पूरी वीडियो तसल्ली से देख के <coughs> फिर जो है अगले पशुपालक से फोन करके आप संपर्क करें।
और जो पशुपालक अच्छा पशु लेना चाहता ना, वो ही फोन करे, ये सवा लाख की दे दे, बीस की दे दे, लाख की, अस्सी की, मेरे पास नहीं है भाई।
जी जी जी।
हाँ जी।
तो जितने भी किसान साथी जुड़े हैं जी, वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। सभी भाई जुड़े, सभी का धन्यवाद। सभी को मेरी तरफ से नमस्कार जी।